नमस्कार दोस्तों, Maithili Pathshala पे मैं आकाश आप सभी का स्वागत करता हूं। और Maithili Pathshala पे आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा informative video है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा, कहीं पे स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। ऐसे ही मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस एंड लर्निंग का वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं, इसलिए Maithili Pathshala चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक भी कर दें एंड शेयर भी करें, ठीक है। तो देखिए आज का जो हमारा वीडियो का जो टॉपिक है वो storage के ऊपर में है। होता क्या है, आज के समय में हमारे पास में storage की बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है। क्या होता है, जहाँ भी गए कहीं पे वीडियो शूट करना होता है, कहीं पे फ़ोटोज़ सेल्फी लेने होते हैं, उसके बाद जो है कई डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो हम डिजिटली रखते हैं, फ़ोन में ही रखते हैं, ऑडियो होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है, डाटा होती है हमारे पास में जो हम अपने फ़ोन में हम उसे रखते हैं, ठीक है। बट क्या होता है कि हमारे फ़ोन में जो स्पेस होता है, मान लो सिक्सटी फोर जी बी आपके फ़ोन में जो है storage दिया हुआ है, तो उसका फिफ्टी परसेंट जो है वो तो आपका ऐप्स वगैरह में ही चला जाता है, क्योंकि हम लोग ऐप्स भी तो कम यूज़ नहीं कर सकते हैं। आज के डे टू डे लाइफ में जो हम लोग ऐप यूज़ करते हैं, आप देख सकते हैं कितने सारे हम लोग ऐप यूज़ करते हैं। अब इसमें क्या है कि काफ़ी ज़्यादा स्पेस लेता है। जैसा कि मैं आपको अपना दिखाना चाहूँगा कि मेरा ऐप में जो है सो कितना जो है सो यूज़ हुआ है, तो आप देख सकते हैं कि अभी हमारा इंटरनल storage जो है वो five point eight G B free है मात्र चौंसठ जी बी में, जिसमें कि देख लो यहाँ पे थर्टी थ्री जी बी जो है वो हमने ऐप में ही जो है सो यूज़ कर लिया है। यानी कि समझ सकते हैं कि तीस बत्तीस जी बी जो है वो हमारा अदर में यूज़ में है, बाकी फिफ्टी परसेंट लगभग जो है वो ऐप में ही चला जाता है। तो क्या होता है, काफ़ी सारे वीडियोज़ होते हैं, फ़ोटोज़ होते हैं जो हमें, जिसके लिए हमें फिर स्पेस नहीं मिलता। कभी-कभी क्या होता है, वीडियो जब अगर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, फ़ोन में storage कम हो जाते हैं, फिर हमको ऐसे वीडियो चुन चुन के फिर उसे डिलीट करने होते हैं, ठीक है। तो ये सारी समस्याएँ आती है। तो इसके लिए क्या है, और कभी-कभी क्या होता है कि आपका फ़ोन मान लो किसी तरह का फ़ोन में प्रॉब्लम्स आ गया या आपका फ़ोन डेड कर गया, तो फ़ोन में आपके जितने भी डाटा है सारा आपका लॉस होने का चांस रहता है। इसलिए सबसे बेस्ट वे है कि आप उसे online cloud पे आप उसे स्टोर करके रखें, ठीक है। पर online अगर आप cloud पे स्टोर करते हैं तो उसमें आपको बहुत सारे ऐप हैं जो आपको कोई पाँच जी बी, कोई दस जी बी, कोई पंद्रह जी बी इस तरह से आपको storage देते हैं। पर एक ऐसा ऐप है जो सबसे बेस्ट ऐप है एंड वहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा storage मिलता है, वो भी free ऑफ कॉस्ट मिलता है। वहाँ पे आप अपने सारे, आप अपने डाटा को, फ़ोटोज़ हो गया, वीडियोज़ हो गया, आपका जो है वो कोई भी ऑडियो हो गया, डॉक्यूमेंट्स हो गया, ठीक है, स्कैन करके आप सारे डॉक्यूमेंट्स को, डेटा को आप वहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं। आप चाहें तो अपने फ़ोन का जो है ऑटो बैकअप आप ऑन कर सकते हैं, फ़ोटो वीडियोज़ ये सब का। और आप चाहें तो अपने मैसेज का भी जो है सो बैकअप ऑन कर सकते हैं, वहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। आपके जो कॉन्टैक्ट्स हैं उसका बैकअप दिया हुआ है, ताकि आपका फ़ोन में कभी अगर जो है सो उस फ़ोन में प्रॉब्लम हो गया, फ़ोन डेड हो गया, फ़ोन चोरी हो गया, खो गया, तो आपको डाटा जो है वो रिकवर करने में आपको किसी तरह की दिक्कतें ना हो, ठीक है। तो उसके लिए जो सबसे बेस्ट और सबसे जो सिक्योर ऐप है मेरी नज़र में, जो मैं पर्सनली उसे यूज़ करता भी हूँ, उसके बारे में आप लोगों को बताऊँगा। वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा, ठीक है। तो देखिए उसमें क्या है कि आपको 55 GB तक, जैसा कि मैं आपको बताया हूँ, free ऑफ कॉस्ट आपको मिलेगा, ठीक है। पर जब आप उस वो ऐप जो है उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। वो ऐप है, आप गूगल प्ले में जाइएगा और jio cloud नाम से आप सर्च कीजिएगा, फिर आप, आप उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा jio cloud को। जब jio cloud आपका इंस्टॉल हो जाए, ठीक है, मान लो आप गूगल प्ले स्टोर में आपको जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है jio cloud, ठीक है। jio cloud मेरा ऑलरेडी जो है वो इंस्टॉल है, आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। Then आप ओपन कीजिएगा। Then आपको जो है सो साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए आपको जियो का जो मोबाइल नंबर होगा, मोबाइल नंबर आप डालिएगा, ठीक है। Then आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डालिएगा, फिर आपका लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। तो जब लॉगिन हो जाएगा तो आपको storage में आपको फाइव जी बी ही मिलता है, ठीक है। बट आप जब आप उसको रेफ़र करेंगे अपने फ्रेंड को, एटलीस्ट आप हर रेफ़र पे आपको टेन जी बी का डाटा मिलता है, तो आपको ज़्यादा नहीं, मात्र आपको फाइव फ्रेंड्स को, पाँच दोस्त को आपको शेयर करने हैं, ठीक है। शेयर करने हैं, उन्हें जो है सो वो लॉगिन करवा देना है। लॉगिन करने के बाद फिर अगर वो यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो फिर आप उनसे अनइंस्टॉल करवा दीजिए। एक बार उन्होंने लॉगिन कर लिया, आप में दस जी बी क्रेडिट हो जाएंगे आपके अकाउंट में। इस तरह से आप पाँच दोस्तों को कीजिए, पचास जी बी ये हो गया और पाँच जी बी ऑलरेडी आपके रहेंगे, तो पचपन जी बी हो गए। पचपन इसका मैक्सिमम लिमिटेशन है, ठीक है। तो जैसा कि मैं अपना आपको ओपन करके दिखाता हूँ, ये हमारा जियो, तो ये हमारा होम पेज है, ठीक है। होम पेज पे आप देख सकते हैं फ़ोटोज़ सी ऑल पे करेंगे तो जितने भी फ़ोटोज़ हैं वो सारे दिख जाएंगे। वीडियोज़ हैं उस पर क्लिक करेंगे वीडियोज़ दिखेंगे, ऑडियो हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, ये ट्यूसडे डायरी है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको होम पेज पे दिख जाता है। जब आप माय फाइल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑल फाइल्स, टोटल जो फाइल हमने इसमें रखे हैं वो चार हज़ार आठ सौ अट्ठाईस रखे हैं टोटल है हमारा, ठीक है। जिसमें फ़ोटो है चार हज़ार चार सौ बारह आप देख सकते हैं, वीडियो है तीन सौ पचास, ऑडियो है दस, डॉक्यूमेंट्स हैं और भी सारी चीज़ें हैं। तो इसमें क्या है, टोटल जो भी हमारा तक कंज्यूम हुआ है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि टोटल हमारा 25.7 GB consumed out of पचपन जी बी, यानी कि पचपन जी बी है जिसमें से मैंने पच्चीस जी बी के लगभग मैंने यूज़ किया हुआ है, बाकी free है हमारा, यानी कि 50% लगभग हमारा free है, अभी भी बचा हुआ है स्पेस, ठीक है।
ये देख लीजिए किस तरह से हमारे पास में आया था। Free storage five G B आपको स्टार्टिंग में ही मिलता है, साइन अप करते हैं। देन आप यहाँ पे देख लीजिए प्रमोशनल storage पचास जी बी, प्रमोशनल जो ये मैंने रेफ़र किया था उसके लिए मुझे पचास जी बी मिला था। क्लिक कर दीजिए उस पर, देखिए रेफ़र एंड अर्न दस जी बी, दस जी बी हमने यहाँ पे रेफ़र किया था तो मिल गया। उसके बाद देन फिर मैं रेफ़र किया दस जी बी फिर मिल गया, फिर मैंने रेफ़र किया फिर दस जी बी मिल गया। इस तरह से पाँच बार मैंने किया तो पचास जी बी आ गए, ठीक है, और पाँच जी बी ऑलरेडी थे तो टोटल पचपन जी बी हो गया। और ये इसका मैक्सिमम लिमिट है, ठीक है, और पचपन जी बी कम नहीं होता है, ठीक है। आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने लगभग पाँच हज़ार जो है सो फाइल हमने इसमें जो है सो रखे हैं, बट अभी तक हमने जो है सो सिर्फ पच्चीस जी बी यूज कर पाया है। अभी भी थर्टी फाइव जी बी हमारा free स्पेस है storage, ठीक है। और इसमें यह है कि आप जैसे कि हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमने अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों हमने वेरीफाई कर लिया है, जिससे कि हम कभी अगर चाहें, अगर मान के चलिए हमारा फ़ोन लॉस हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, खो जाता है, तो हम क्या करेंगे डायरेक्टली जो है हम किसी भी फ़ोन से या हम डेस्कटॉप पे हम ब्राउज़ करेंगे jio cloud डॉट कॉम और वहाँ पे हम अपने ईमेल आईडी के द्वारा या मोबाइल नंबर के द्वारा, मोबाइल नंबर मान लो खो जाएगा, ठीक है, ईमेल आईडी तो रहेगा अगर वेरीफाइड है तो, तो ईमेल आईडी के द्वारा हम लॉगिन करेंगे, ईमेल आईडी पे जो है वो ओटीपी आएगा और हम उस ओटीपी के द्वारा हम लॉगिन कर लेंगे और सारे फाइल हमारे पास में जैसे कि तैसे हमारे पास में मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पे आपने देख लिया, अब हम आते हैं इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आप देख लीजिए कि इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं जो आपको मिल रहे हैं jio cloud पे। और देखिए एक चीज़ और आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये जो jio cloud है सबसे सिक्योर है, ठीक है, और बहुत ही अच्छा फैसिलिटी इसमें आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है जो आपको और दूसरे ऐप पे आपको हो सकता है ना मिले, क्योंकि आपको पचपन जी बी आपको free storage जो है सो कोई नहीं देगा। गूगल ड्राइव भी जो है वो आपको मैक्सिमम पंद्रह जी बी आपको देता है storage, बट उसमें अपलोडिंग में जो है सो थोड़ा समस्या, वीडियो वगैरह अगर अपलोड करना है तो काफ़ी टाइम कंज्यूम करता है, बट यहाँ पे आपको जो है सो काफ़ी फास्टली होता है, किसी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं होता है। मैं काफ़ी समय से इसको यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो फीचर्स में चलिए एक बार फिर से मैं आपको जो है सो डिटेल में बता देना चाहूँगा कि इसमें क्या-क्या फीचर्स आपको जो है सो देखने को मिल जाता है, ठीक है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। तो नेवर लूज अ फाइल, आप कभी भी अपना फाइल जो है वो लूज नहीं करेंगे। ऑटो बैकअप का इसमें ऑप्शन मिल जाएगा आपको, जब आप ऑटो बैकअप कर देंगे, ठीक है, आप अपना फ़ोटोज़ हो गया, वीडियोज़ हो गया, डॉक्यूमेंट्स, मैसेज, कंटेक्ट, सारा चीज़ आपको सेफली जो है बैकअप मिलेगा jio cloud पे, ठीक है। तो ये ऑटो बैकअप का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। सेव टाइम, बी ऑर्गेनाइज्ड, आपको जो है सो ऑर्गेनाइज करके दिया जाता है, जैसे कि total file, photos, videos, audios, document, सबका आपको जो है सो ऑटो, ऑटो जो है सो फाइल बना रहता है। आप चाहें तो मैनुअली भी आप उसको कर सकते हैं, आप फोल्डर बना सकते हैं, फोल्डर आप बना के जो है सो आप जिस नाम से चाहें उस नाम से आप फोल्डर बना के रख सकते हैं।
वो मैं आगे आप आगे मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद एडवांस सर्च है, जिसमें कि आप जो भी फोल्डर आप बनाए हैं या जो भी मंथ का आप जो है सो डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने अपलोड किया है वो सर्च करना चाहते हैं तो वो आप एडवांस सर्च कर सकते हैं। App lock, enhance security, app lock, always keep your data protected with with our app lock features. Choose from a custom password lock और device lock and stay stress free. Best way to ensure your data remains safe if you lose your device. अगर आप अपने डिवाइस को खो भी जाते हैं, खो भी जाता है आपका डिवाइस, तो आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसमें आप फिंगर लॉक, ठीक है, पैटर्न लॉक या फिर आप जो भी अपना पास पासकोड आप डालना चाहें वो करके आप ऐप को लॉक कर सकते हैं। सिक्योर्ड शेयर्ड है, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। आप किसी को अगर जो है सो भेजना चाहते हैं तो आप लिंक के द्वारा आप जो जो फोटो आप या वीडियो जो भी आपका डेटा है आप चाहते हैं कि हाँ इतने सारे, अब मान लीजिए आपने सो पाँच हज़ार रखा है फाइल, पर आप चाहते हैं कि पाँच फाइल इसमें है वो हम किसी को जो है सो भेजें और वो सिर्फ उस पाँच फाइल को देखे और सिर्फ वही पर्सन सिर्फ देख पाए, तो उस तरह से आप सिक्योर शेयर कर सकते हैं। सिर्फ वही पर्सन देख सकता है, उसी के फ़ोन में दिखेगा और सिर्फ वो जितना फाइल आप भेजें उतना ही देखेगा, पूरे आपको फाइल को नहीं देख पाएगा। कैसे, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। होम स्क्रीन, होम स्क्रीन आप जैसे चाहे वैसे आप रख सकते हैं। बोर्ड है, ठीक है, जैसे कि आपने देखा था कि उस पर सारे प्रोजेक्ट आपको एक साथ दिखते हैं सेपरेट फाइल में, ठीक है। कॉन्टैक्ट्स बैकअप, आपका जो भी मोबाइल में कॉन्टैक्ट्स है सारा आपका बैकअप आप कर सकते हैं। उसके बाद ऑफलाइन मोड है, अगर आप ऑफलाइन मोड में जो भी चीज़ें आप डाउनलोड करके रखेंगे तो जब आपका नेट नहीं भी रहेगा तो उससे भी आप जो है सो ऑफलाइन मोड पे आप देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट स्कैनर है, डायरेक्टली आप यहाँ से कोई भी डॉक्यूमेंट को आप स्कैन कर सकते हैं। देन आप मेमोरीज़ का है जो टाइम टू टाइम वो भेजते रहते हैं। ओ टी पी लॉगिन है, आपको ओ टी पी के द्वारा आप लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। ओ टी पी आप जो है सो अगर आप ईमेल आईडी या फिर आप मोबाइल नंबर दोनों आपका रजिस्टर्ड है तो आप ईमेल आईडी से करना चाहते हैं, ईमेल आईडी पे ओ टी पी आ जाएगा। मोबाइल नंबर से करना चाहते हैं, मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आ, आ, आ जाएगा, ठीक है। रेफर एंड अर्न, वही आप रेफर कीजिए अपने दोस्तों को और पचास जी बी तक आप जो है सो storage आपको जो है सो मिलेगा। उसके बाद म्यूजिक एनीवेयर, कहीं से आप म्यूजिक सुने। अब देखिए मैं आपको प्रैक्टिकली मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब मान लो जब आप यहाँ पे आ गए आप, ठीक है, यहाँ पे देखो कि आप सबसे पहले आ जाते हैं, हम सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आ गए, सेटिंग में आने के बाद देख लीजिए आप कि यहाँ पे ऑटो बैकअप ऑन है, ठीक है। आप चाहें तो इसको ऑफ करके रख सकते हैं, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे। अब देखिए हमने ऑटो बैकअप को ऑन करके रखा है, बट फ़ोटोज़ को मैंने ऑफ, बैकअप मैंने ऑफ कर रखा है, वीडियोज़ मैंने ऑफ कर रखा है, ऑडियो, डॉक्यूमेंट्स, कॉन्टैक्ट, मैसेज, ये मैंने सारा ऑफ कर रखा है, ठीक है। मैं मैनुअली जो है वो करता हूँ तो इसलिए मैंने ऑफ रखा है।
आप चाहें तो ऑटो बैकअप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सारा को आप ऑन रख सकते हैं। अगर फ़ोटो को आपको करना है तो आप फ़ोटो पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर दिख रहा होगा आपको बटन, इस बटन पे क्लिक कर दीजिए, वो ऑन हो जाएगा। फिर ऑटोमेटिक आपके सारे जो भी आपके गैलरी में फ़ोटोज़ होंगे, वीडियोज़ को ऑन कर दीजिएगा, वीडियोज़ होंगे, ऑडियो को ऑन कर दीजिएगा, ऑडियोज़ होंगे, डॉक्यूमेंट्स होंगे, कॉन्टैक्ट होंगे, मैसेज होंगे, वो सारा आपका इसमें रीस्टोर हो जाए हो जाएगा, ठीक है। फिर अगर आप चाहें तो आप अपने फ़ोन का डिलीट कर सकते हैं गैलरी का, गैलरी को खाली कीजिए, यहाँ पर डालिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, यहाँ से हो गया ऑटो बैकअप कैसे ऑन करना है, ठीक है। देन यहाँ पे आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाता है, सिक्योरिटी पे क्लिक करके आप देखिए मैं डिवाइस लॉक पे मैंने क्लिक किया हूँ, तो जिसमें कि हमें फिंगरप्रिंट जो है सो करके मैं ओपन करता हूँ। आप चाहें तो नन पे क्लिक कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसा चाहें, ठीक है। यहाँ से लॉग आउट करने का ऑप्शन है, आप लॉग आउट कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि मैंने यहाँ पे कॉन्टैक्ट मैंने बैकअप करके रखा है यहाँ पे, तो कॉन्टैक्ट पे जब मैं क्लिक करूँगा तो जितने भी हमने कॉन्टैक्ट को मैंने रखा है वो सारे कॉन्टैक्ट हमारे यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। अब मान लीजिए हमारा फ़ोन खो जाता है, तो ये मैं जब online में लॉगिन करूँगा गूगल क्रोम पे तो वो सारी चीज़ें हमारे पास में आ जाएंगी। मान लीजिए किसी को मुझे कॉल करना है तो हम क्या करेंगे, सीधे उस नंबर पे हम कॉल क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसमें तो खैर वो नहीं है। अब जैसे मान के चलिए कोई नंबर है, मैंने उस नंबर पे इस पर क्लिक कर दिया, यहाँ पे कॉल का भी ऑप्शन आ रहा है, मैसेज का भी ऑप्शन आ रहा है। मैं यहाँ पे कॉल पे क्लिक कर दूंगा, कॉल हो जाएगा। डायरेक्टली हम यहाँ से कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है, सारा नंबर आ जाएगा। तो ये हो गया आपको कॉन्टैक्ट का, मैसेज का। मैसेज पे क्लिक करेंगे, अगर आपने बैकअप ऑन किया हुआ है तो जो भी मैसेज रहेंगे आपके वो सारे आपको यहाँ स्टोर हो जाएंगे, वहाँ पे डिलीट भी हो जाएगा, फिर आपके यहाँ पे रहेंगे सारे मैसेज, ठीक है। फिर आपको जो है कोई डॉक्यूमेंट स्कैन करना है, आप स्कैन डॉक्यूमेंट्स पे आप क्लिक कर दीजिए, करके आप उसे स्कैन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ गैलरी से भी आप चाहें तो सिलेक्ट कर सकते हैं ऐड करके। आप लोग घबराइएगा नहीं, क्योंकि आपको अच्छी चीज़ें आपको जानकारी मैं दे रहा हूँ, तो वीडियो को पूरे अंत तक आप देखिएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका स्कैन का, देख लेते हैं। अब मान लो free स्पेस का एक ऑप्शन है, इसमें क्या है कि मान लो आप कुछ फ़ोटोज़ को आपने अपने गैलरी से जो है यहाँ पे मैनुअली अगर आप मान लो मैनुअली अगर आप इसमें ऑटो बैकअप आपने ऑन नहीं किया हुआ है और आप चाहते हैं कि फ़ोटोज़ को आप इसमें अपलोड करें, तो यहाँ पे प्लस का साइन दिख रहा होगा आपको, इस प्लस पे जब आप क्लिक करेंगे तो गैलरी में से करना है, कैप्चर फ़ोटो करना है, कैप्चर वीडियो करना है, डिवाइस storage, स्कैन डॉक्यूमेंट, जो भी है सारा ऑप्शन आ रहा है। मान लो मुझे गैलरी से लेना है, मैं गैलरी पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है, और मैं यहाँ से फ़ोटो पे उसको सेलेक्ट करके जो भी मान लो एक फ़ोटो है तो मैं इस पर क्लिक कर दिया, ये, ये मैं सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पर मैं एक बार अपलोड पे क्लिक करूँगा, वो अपलोड हो जाएंगे, पर मैं करूँगा नहीं।
ठीक है, यहाँ से कर सकते हैं। देखिए माय फाइल पे जब क्लिक करता हूँ और मैं ये जो टोटल फाइल है उस पर जब मैं क्लिक कर देता हूँ तो देखिए मैंने कुछ फोल्डर भी बना रखे हैं, वो सारे फोल्डर आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। वैसे अदिति बर्थडे मेडिकल फाइल, मैंने मेडिकल फाइल बनाया हुआ है, तो इस फोल्डर पे आप जब क्लिक करेंगे तो जो भी मेडिकल फाइल है वो सारी आपको यहाँ पे शो हो जाएंगी, ठीक है। तो अपने आप सुविधा के अनुसार से आप एल्बम बना सकते हैं, आप अपना जैसे फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। माय डॉक्यूमेंट जो भी है हमने सारा जो है सो अपना नाम से अपना जो है सो बनाया हुआ है, ठीक है। और इसमें आपको ये बता दिया आपको इसका डॉक्यूमेंट्स सेटिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इसमें आपको कॉन्टैक्ट आप समझ गए। अगर मान लो किसी को शेयर करना है कुछ फाइल प्राइवेट शेयर करना है, सपोज that हमारे कुछ फ़ोटोज़ हैं, मान लो फ़ोटोज़ तो मान लो बहुत फ़ोटो हैं, चार हज़ार फ़ोटो हैं। अब इसमें से मैं चाहता हूँ कि कुछ फ़ोटो जो हैं, मान लो यहाँ से मैं दो चार फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। कुछ फ़ोटो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे आप तीर का निशान देख रहे हैं, उस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे शेयर लिंक, शेयर लिंक कर सकते हैं या सेंड फाइल डायरेक्टली भी कर सकते हैं। नीचे में प्राइवेट शेयर का भी ऑप्शन है, ठीक है। Available only for single file और फोल्डर, आप चाहें तो डायरेक्टली फोल्डर भी शेयर कर सकते हैं। तो आप मान लो शेयर लिंक पे आप क्लिक कर देते हो, ठीक है। यहाँ से आप लिंक को कॉपी कर लीजिए, कॉपी कर लिया आपने। मान लो जिसको भी आप लिंक मान लो व्हाट्सएप पे आप भेजोगे तो वो उस लिंक को जब ओपन करेगा तो वो डायरेक्ट गूगल क्रोम में ओपन होगा। तो गूगल क्रोम में हम उस लिंक को डाल के देखते हैं क्या आ रहा है। वो मान लो ओपन करेंगे तो सबसे पहले आप इसको पेस्ट कर दिया अपने लिंक को और ओपन कर दिया, तो देख लो आपने जितने फाइल का लिंक बनाया था और वो यहाँ पे आ गया। जो जो फ़ोटो आपने सेलेक्ट किया था वो फ़ोटो देखिए यहाँ पे शो हो रहा है। सिर्फ इतना ही फ़ोटो दिखेगा और कुछ नहीं शो होगा, ठीक है। फ़ोटो में आप देख रहे हो इससे ज़्यादा फ़ोटो जो है सो शो नहीं होगा, ठीक है ना। वीडियोज़ में कुछ नहीं दिखाएगा, ऑडियो भी कुछ नहीं दिखाएगा, डॉक्यूमेंट्स भी कुछ नहीं दिखेगा। यहाँ पे क्लिक करेगा यानी कि ये विदाउट लॉगिन डायरेक्ट गूगल पे वो देख सकता है, है ना। तो यही होता है प्राइवेट शेयर लिंक के द्वारा, जिसको भेजेंगे वही सिर्फ इस फ़ोटो को देख सकता है। तो ये हो गया है। फिर से हम आ जाते हैं jio cloud पे।
यहाँ पे है ऑफलाइन फाइल, यहाँ पे ऑफलाइन फाइल पे क्लिक करके प्लस पे क्लिक करके जो भी फाइल यहाँ पे आप गैलरी से अपलोड करेंगे उसे आप ऑफलाइन भी आप देख सकते हैं। ठीक है, स्कैन कर सकते हैं। अब हाँ, ये कॉन्टैक्ट टू वेब है। अगर आप चाहें लॉगिन करने के लिए, मान लो आप लैपटॉप या कंप्यूटर आप यूज़ कर, तो यहाँ पे आप स्कैन टू वेब कीजिएगा और देन आप स्कैन कर लेंगे। वहाँ पे जब आप jio cloud आप ओपन करेंगे, जैसे गूगल में लिखा, मान लो आपने लैपटॉप में लिखा jio cloud, लॉगिन पे आप क्लिक कर दो। लॉगिन पे आपने क्लिक किया, यहाँ पे देख लो आप, ये तो है जियो नंबर और वेरीफाइड। जब आप डालेंगे तो उस पर ओटीपी जाएगा, तो गूगल नहीं है, मैं बताता हूँ। क्लिक करके हम यहाँ सबसे पहले डेस्कटॉप मोड में कर देते हैं। डेस्कटॉप मोड में करने के बाद लॉगिन पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, इस पर वो शो नहीं हो रहा है, वो आपको मैं भी कुछ अपडेट हुआ है और ना वो लॉगिन करने के लिए आपको ऑप्शन आ जाता है। क्यूआर कोड के द्वारा भी लॉगिन लॉगिन का ऑप्शन आता है। हो सकता है मैं भी कंप्यूटर में या लैपटॉप में डायरेक्टली आपको वहाँ पे दिखे, मोबाइल पे नहीं शो हो रहा है। ठीक है, फ़िलहाल के लिए वापस आ जाते हैं हम। तो अब इसमें आपको बेनिफिट्स यही है कि आपकी जो भी फाइल है वो लाइफ टाइम के लिए आपको यहाँ पे सिक्योर रहेगा। 55 GB आपको free ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, जिसमें कि आप अपने डेटा को आप सेफ एंड सिक्योर रख सकते हैं लाइफ टाइम के लिए, है ना। उसको पासवर्ड प्रोटेक्टेड रख सकते हैं। आप जब भी चाहें आप उसे ओपन करके आप देख सकते हैं। अगर आपका फ़ोन डेड हो जाता है या किसी तरह का प्रॉब्लम आ जाती है, खो जाता है, तो आप अपने सारे डेटा को यहाँ से आप ले सकते हैं। तो सबसे बेस्ट है ये।
आपके पास में लॉगिन करने का ऑप्शन, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों का वेरीफाई करके रखिए, ठीक है। रेफर एंड अर्न, यहाँ से आप रेफ़र कीजिए। रेफ़र करने के बाद यहाँ से आप कोड को कॉपी कर लीजिए, या तो आप डायरेक्ट व्हाट्सअप पे आपको करना है फिर फ्रेंड को, तो व्हाट्सअप पे आप क्लिक कर दीजिए। और देन व्हाट्सअप पे क्लिक करने के बाद मान लीजिए मैंने इनको सेंड करना है, तो इनको जब मैं भेजूँगा तो यहाँ पे देख रहे हैं कोड आ गया यहाँ पे। अब जब वो वहाँ पे रेफरल वाला जो एक कोड है X S B W L, ये उनको जो है सो इंटर करना होता है, देन आपको टेन जी बी मिल जाता है। तो ये तरीका है किसी को रेफ़र करके वो करने का। तो आज का वीडियो मैं आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बनाया था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। और आपको किसी तरह का कन्फ्यूजन रह गया हो या अगर आप कुछ और भी पूछना चाहते हो इसमें, ठीक है, जो आपको समझ में ना आया हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। इसी तरह का informative video आप लोगों के लिए लाता रहूँगा, तो आप अपना सपोर्ट कीजिए, Maithili Pathshala चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आज के वीडियो में बस इतना है, धन्यवाद।